नमस्ते बच्चों, कैसे हो? मैं हूँ आपकी हिंदी की टीचर भारती सरोदे। नमस्ते बच्चों, कोविड-19 के इस मुश्किल दौर ने हमें अपने घरों में रहकर अपना कारिया करने के लिए मजबूर कर दिया है। लेकिन भूर मुंबई महांदर परिका ने आपके लिए इस चैनल के दौरा पढ़ने का अउसर दिया है। इस चैनल वरा आपके लिए वीडियो बनाये जाते हैं जिसमें आपका पाठ उसका शीर्षव तथा उसके नीचे दिये गए स्वाध्याय सभी दिखाई देंगे। जो आप घर बैद करहें अपना अध्ययन पूरा कर सकोगे। तो चलिए आज हम एक नए पाठ की ओर जाते हैं। ब्रुहन मुंबई महानगरपाली का शिक्षन विभाग। भर्च्वर ट्रेनिंग सेंटर द्वारा मैं भारती सरोदे आपका स्वागत करती हूँ। नमस्ते प्यारे बच्चों। आज हम हिन्दे सुलब्धार की छटी कप्षा का अभ्यास करेंगे। आज हम स्वयम अध्ययन एक और पुनरावरतन एक इसके अंतरगत हमें जो अलग से स्वाध्यय दिये हैं। उनको आज हम पूरे करते हैं। तो चलो देखते हैं स्वयम अध्ययन एक और पुनरावरतन एक। स्वयम अध्ययन एक प्रश्ण पहला एक से सव तक की उल्टी गीनती पढ़ो और कौपी में लिखो। क्या करना है बच्चों हमें। एक से सव तक की उल्टी गीनती करनी हैं। आपको आती हैं उल्टी गीनती करनी। चलो तो पहले एक से सव तक की गीनती करते हैं। पुस्तक में इस तरह इस टितली के पंखो पर एक से सो तक की जो गिन्ती है वह शब्दों में दी हुई है हमें क्या करना है सो से शुरुवात करके एक तप उसकी उल्टी गिन्ती करनी है चलो तो पहले गिन्ती कर लेते हैं उल्टी गिन्ती करने से पहले एक बार पहले सी भी गिन्ती कर लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, साथ, आट, नाव, दस ज्यारह, बारह, तेरह, चोदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 49, 40 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50 51, 52, 33, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60 61, 62, 63, 64, 65, 66, 66, 68, 69, 70 61, 62, 63, 64, 65, 67, 78, 89, 80, 81, 82, 83, 84, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90 91, 91, 92, 93, 94, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 99, 100 देखो, 100 से एक तक की उल्टी गिंती इस तरह भी लिखी जाती है 100, 99, 98, इस तरह और भी दूसरी तरह लिखी जाती है वह भी देखते हैं यहां इस तरह लिखे हैं खडी लाइन में 100, 99, 98, 97, 96, 95 तो अभी ये सारे अंग्चों हैं हमारे आखो के सामने हिंदी अंग्रेजी और शब्दों में होने चाहिए न बच्चों तो हम आसानी से उल्टी गिंती भी कर सकेंगे तो उसी तरह हम अंकों को देखकर उल्टी गिंती करना शुरू करते हैं अब हम उल्टी गिंती शुरू करते हैं 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91 नब्बे, नवासी, अथासी, सतासी, छेयासी, पचासी, चोरासी, तीरासी, बैयासी, इकासी असी, उनासी, अथातर, सतातर, छेयातर, पचातर, चोरातर, तीहतर, बहतर, इकतर सततर, उनातर, अर्ड़सर्ट, सर्ड़सर्ट, शियासर्ट, पैंसर्ट, चाउसर्ट, तीरिसर्ट, बासर्ट, एकसर्ट साथ, उनसर्ट, अठावन, सतावन, चपपन, पचपन, चववण, तीरिसर्पन, बावन, इक्यावन पचास, उन्चास, अर्टालीष, सैतालीष, कियालीष, एतालीष, चववालीष, तैतालीष, बैयालीष, एक्तालीष चालीष, उन्टालीष, अर्टीष, सैंतीष, छटीष, पैंतीष, चाउंतीष, पैंतीष, बत्तीष, इकत्तीष तीष, उन्टीष, अठाईष, सत्ताईष, चब्वीष, पच्चीष, चोवीष, टेईष, बाईष, कीष वीष, उन्नीष, अठारह, सत्रह, सोलह, पंद्रह, चोदह, तेरह, बारह, ग्यारह दस, नौ, आठ, साथ, छो, पांच, चार, तीन, दो, एक, शुन्य वाध्याए प्राश्न पहला, साव से एक तक की उल्टी गिन्ती बोलो, अंक और अक्षरों में उल्टी गिन्ती लिखो अभी अभी हमने जीस तरह उल्टी गिंती पढ़ी है, उसी तरह आप भी उल्टी गिंती बोलो, बाद में उसे अंक और अक्षरों में उल्टी गिंती के रूप में लिखो. कुनरा वर्तन एक प्रश्न पहला, वर्ण माला सुनाओ और विशेश वर्णों के उच्चारण पर ध्यान दो. तो बच्चों, ये है हमारी वर्ण माला. तड़ते हैं अ, आ, ई, इ, उ, उ, ए, ए, पै, ओ, आ, आ, ट, इ, आ, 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 ल, आहां, रू. त, थ, ग, घ, ग, ग, च, च, ज, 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 त, त, थ, द, ध, न, त, थ, द, ध, ध, न, त, थ, द, ध, ध, न, प, थ, ब, भ, म, य, रो, लो, वो, शो, शो, सो, हो, रो, छो, ग्यो अब हम वर्नमाला पढ़ते हैं ये हैं हमारे वर्नमाला के स्वर्ण इन्हें एक-एक करके पढ़ते हैं फ आ, आ, ऍी, ई, उ, उ, रू, उ, रो ए, उ, ओ, खो, उ, ए, म, अह, आ जुटु हुग फग अगोगोrees जुट जो जोकोगो दोगोगोगो जोगोग जो tapने ह svas पो, थो, बो, भो, मो, यो, रो, लो, वो, शो, शो, सो, हो, रो, त्रो, ग्यो. प्रश्न दुसरा विद्याले के स्नेह सम्मिलन का वर्णन करो आपके स्कूल में जो स्नेह सम्मिलन होता है, तो उसका हमें अपनी भाषा में वर्णन करना है चलो तो उदाहरन के तौर पर स्नेह सम्मिलन का एक वर्णन हम पढ़ते है मेरे विद्याले में प्रत्तेत वर्ष स्नेह सम्मिलन मनाया जाता है इस वर्ष स्नेह सम्मेलन के मोख्य अतिती थे उने विश्व विद्याले के उपकुलपती उनका स्वागत लेजिम रुद्य द्वारा किया गया. प्राथमिक विभाक के विद्यार्थियों ने स्वागत नुरुत्य प्रस्तुत कर सभी अतितियों का मन मोह लिया। माध्यमिक विभाक के विद्यार्थियों ने देश के विभिन्न प्रांतों का लोक नुरुत्य तिखा कर समा बांध लिया। उच्च माध्यमिक विभाग के विद्यार्थियों ने हिंदी और मराठी में देश भक्ती पर नाटप प्रस्तूत किये। प्रधानाध्य पक ने विद्यार्थियों को पुरस्कार दिये। इस अउसर पर विद्यार्थियों के साथ साथ उनके माता पिता भी उपस्तित थे। इस तरह इस वर्ष भी बड़े धूम धाम से स्नेह सम्मेलन मनाया गया। प्रश्न तिसरा पसंदिदा विशए पर विज्ञापन बनाकर उसको पढ़ो। विज्ञापन याने एड़रेटाइजमेंट तो हम कुछ एड़रेटाइजमेंट के विज्ञापन के नमूने देखते हैं। आप भी अपनी पसंद का विश्य लेकर उस पर आधारेत विज्यापन ज़रूर बनाना ये देखो ये पहला विज्यापन है साइकेल की उपर तयार किया हुआ क्या है विज्यापन साइकेल की सवारी बच्चों को लगती प्यारी क्या नाम है साइकेल का हीरो साइकेल आज ही ये हीरो साइकेल, सुपर सुर्मा, वशिंग पाउडर सुर्मा, दूदसी सपेदी सुर्मा से आए, हर रंका कपड़ भी खिल खिल जाए, सब की पसंद सुर्मा, वशिंग पाउडर सुर्मा, दमदार सफेदी, जानदार सफेदी, केमत पहले से कम, अब 30% जादा, सफेदी एकदम चकाचक, सुपर सुर्मा, वशिंग पाउडर सुपर सुर्मा, नवे जीवन स्पोर्स, स्पोर्स के सभी चीजे मिलने का जो दुकान है, नवे जीवन स्पोर्स, उसका यह विज्यापन अब हम देखते हैं, आओ अब इस खेल साहित्य पर आधारित एक विज्यापन अडवर्टेजमेंट तयार करते हैं, खुश खबर, खुश खबर, खुश खबर, आपकी शहर में पहली बार, नवे जीवन स्पोर्स, यहां हर प्रकार की खेल सामगरी मिलेगी, तुदगाटन के दीन, खरेदी पर 25 परसेंट की छूट इस मोकी का लाब उठाईएं, पता, नवे जीवन स्पोर्स, तिलक नगर, दादर, पूर्व, हमारा इमेल आईडी, नवे जीवन, एट दिरेट, एक्सवाईजेट, डाट कॉम, तो यह एक कोड़ साहित्य के बारे में यहोँ विज्यापन हुआ, अब आगे दूसरा विज्यापन भी देखते हैं, ये है पुस्तके, पुस्तक संस्था, पुस्तके किसके पास हैं, पुस्तक संस्था के पास हैं, तो इसी पर आधरीत विग्यपन तयर करते हैं, आई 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 उस्तक संस्ताद्वारा आयोजीत उस्तक प्रदर्शनी मुख्याकर्शन बाल सहित्य एवं विद्ज्ञान कथा समय सुबह नौ बजे से शाम के छ़ बजे तक दिनांग 15.16.2021 थान पुस्तक संस्ता मीनी नगर भांडुक पूर्व इमेल आई डी पुस्तक at the rate xyj.com तो जरूर पुस्तक संस्ताद्वारा आयोजीत पुस्तक प्रदर्शनी को भेट दिजिए प्रशन चौथा फल फूलों के दस दस नाम लिखो देखो तो हमें यहां ऐसा चार दिया हुआ है इनमें हमें क्या करना है फलों के दस नाम फूलों के दस नाम लिखने है चलो तो हम फल और फूलों के दस दस नाम लिखते है सबसे पहले फल के नाम देखो एक अनार आम, अम्रूत, केला, खर्बुजा, चिकू, जामुन, मोसंबी, तर्बुज, संत्रा अब हम फूलों के नाम लिखते हैं, कमल, कनेर, गुलाब, गेंदा, गुडखल, चमेली, चम्पा, जूही, पलाश, मोग्रा प्रश्न पांच्वा, अक्षर समुहों में से खिलाडियों के नाम बताओ और लिखो देखो हमें इस चार्ट में ये जो अक्षर दिये हुए है, उनसे कौन से खिलाडि का नाम बनता है, यह सोच कर आगे लिखना है क्या है दिखो तो, सा, इ, न, साइना, ने, ह, व, ल, क्या नाम हुआ, साइना, नेहवाल चलो तो नाम लिखते हैं, साइना, नेहवाल ध्यान चन्द, क्या नाम हुआ, ध्यान चन्द, ध्यान चन्द अब आगे देखो, जाधव खाशाबा, जाधव मिल्खा सीह, मिल्खा सीह, मेरी कॉम, मेरी कॉम सा, नी, या, मिर्जा, सानिया, मिर्जा न, रो, सो, सो, छी, न, तेंड, डू, ल, को, रो सचीन तेंडूल कर प्रुती उपक्रम इस शिर्शक के अंतरगत हमें कुछ उपक्रम दिये है, प्रोजेक्ट दिये है तो क्या प्रोजेक्ट है, उसे कैसे पूरे करने है, खाओ तो देखते है अब हमें जो क्रुती दिये है, उसमें से पहली क्रुती है, माता पिता से अपने बारे में सुनो अब अपने बारे में यानि तुम्हारे बारे में तुम्हारे माता पिता से क्या क्या सुनना है उसके लिए अब हम एक प्रश्णावली तैयार करते हैं, वही प्रश्ण अगर आप अपने माता पिता से पूछोंगे, तो आपके बारे में कुछ जानकारी जरूर पासकोगे. प्रश्णावली देखो बच्छों, आपके बारे में आपके माता पिता से जानने के लिए एक छोड़ी सी यह प्रश्णावली तैयार की हैं, यह सारे प्रश्ण आप अगर अपनी माता से पिताजी से पूछोंगे, तो अपने बारे में बहुत सारी जानकारी पासकोगे, तो प्रश्न आपको किस से पुछना है, अपने माता से, पिता से पुछना है, प्रश्न दुसरा, मेरी बच्पन की कौन सी बाते सब को हसाया प्रटी थी, प्रश्न तीसरा, मुझे बच्पन में कौन से खेल, खिलों ने जादा पसंद थे, प्रश्न चाओ था, मैंने चलना कौन सी आयो में शुरू किया था, प्रश्न पांचवा, मैंने बोलना कौन सी आयो में शुरू किया था, प्रश्न चठा, बच्पन में मैं कौन सी बातों से डरता था, प्रश्न साथवा बच्पन में मुझे सबसे ज़्यादा क्या खाना पसंद था? प्रश्न आठवा बच्पन में मुझे कौन सी बिमारिया हुई थी? तो इसी तरह और भी कुछ प्रश्न आप अपनी तरफ से जोड़ देना और अपने बारे में अपने ही माता-पिता के और से जानकारी पाना पिछले वर्श किये अपने विशेश कारिय बताओ अब विशेश कारिय अनेक व्यक्तियों के बारे में हो सकते हैं कौन-कौन से विशेश कारिय आप लिख सकते हो? उसके लिए मैं आपको कोच क्ल्यू देती हूँ रश्नावली आपने जो विशेश कारिय किया है उसके लिए कुछ मुद्दे यहां दे रहे हैं उसके आधार पर आप जो विशेश कार्य किये हैं आपने उसके बारे में जानकारी जरूर लिखना एक आपने परिवार से सम्बंदी किया हुआ विशेश कार्यों दो आपने पडोसी से सम्बंदी किया हुआ विशेश कार्यों तीसरा आपने पाच शाला से सम्बंदी किया हुआ विशेश कार्यों, चोथा आपने परिसर से सम्बंदी किया हुआ विशेश कार्यों, पाचवा आपने मित्रों से सम्बंदी किया हुआ विशेश कार्यों, और छठा आपने स्वयम से सम्बंदी किया हुआ विशेश कार्यो तो हर एक विशे के सम्मंदिय आपने जो भी कोई विशेश कार्य किया होगा उसके बारे में यहां जानतारी जरूर लिखना बाल सभा में प्रती दिन बोध कठा का वाचन करो आपको कठाय सुनना तो बहुत अच्छा लगता है ना तो आप भी इस तरह की अलग-अलग कहानियां पढ़ कर उसका वाचन बाल सभा में जरूर करना उदारन के तौर पर मैं आपको यहां एक कहानी सुनाती हूँ कोईला और चंडन बोध कठा हकेम लुक्मान का पूरा जीवन जरूरत मंदों की सहायता के लिए समर्पित था जब उनका अंतिम समय नजदिक आया तो उन्होंने अपने बेटों को बुलाया और कहा बेटा मैंने अपना सारा जीवन दुनिया को शिक्षा देने में गुजार दिया अब अपने अंतिम समय में मैं तुम्हें कुछ जरूरी बाते पताना चाहता हूँ तुम एक कोईला और चन्यन का एक टुकड़ा उठा लाओ बेटे को पहले तो यह अटपटा लगा लेकिन उसने सोचा कि जब पिता का हुक्म है तो यह सब लाना ही होगा उसने रसोई घर से कोईले का एक टुकड़ा उठाया संयोग से घर में चन्यन की एक छोटी लकड़ी भी मिल गई वह दोनों लेकर अपने पिता के पास गया लुकमान बोले अब इन दोनों चीजों को नीचे फेग दो बेटे ने दोनों चीजे नीचे फेग दी और हाथ भोने जाने लगा तो लुकमान बोले ठहरो बेटा जरा अपने हाथ तो दिखाओ फिर वह उसका कोईले वाला हाथ पकड़ कर बोले बेटा देखा तुमने कोईला पकड़ते ही हाथ काला हो गया लेकिन उसे फेग देने के बाद भी तुमारे हाथ में कालिक लगी रह गई गलत लोगों की संगती में इसी तरह होती है उनके साथ रहने पर भी दुख होता है और उनके न रहने पर भी जीवन धर के लिए बदनामी साथ लग जाती है दूसरी और सज्जनों का संग इस चंदन की लपड़ी की तरह है जो साथ रहते हैं तो दुनिया भर का ज्ञान मिलता है और उनका साथ छूटने पर भी उनके विचारों की महब जीवन भर साथ रहती है इसलिए हमेशा अच्छे लोगों की संगती में ही रहना तुम्हारा जीवन सुख़द रहेगा तो बच्छो इस तरह की बोध कथाए पढ़ने के लिए आपको अंतरजाल में इंटरनेट पे बहुत सारी इसी कथाए मिल जाएंगी मैं आपको कुछ उसकी साइट यहां देती हूँ देखो तो यह जो साइट आपको यहां दी हुई है इसके द्वारा आप बहुत सारी इसी बोध कथाए जरूर पढ़ सकोंगे आप पढ़ोंगे और औरों को भी वह बोध कथाए जरूर सुनाओगे वर्ष भर के खेल समाचारों का सचीत्र संकलन प्रस्तूत करो खेल समाचार जो अखबार में आते हैं तो उन्हें देख कर उनकी कत्रने निकाल कर उनकी अलख सी कापी बना कर उसका संकलन आप कर सकते हो देखो इस तरह से खेल से जुड़ी हुई कई अखबार में नूज आती हैं समाचार आते हैं तो उनकी कत्रने निकाल कर आप इनका संक्रह बना सकते हो इनका संकलन कर सकते हो इस तरह की कत्रने आपको आसानी से समाचार पत्र से मिल जाएगी तरह तरह के खेल की इस तरह की समाचार पत्र में आई जो समाचार है उनको पढ़ कर उनकी कत्रने आप पा सकते हो अब यभी जो ओलिम्पिक्स परदा हुई तो उसके भी कही सारी कत्रने आपको आसानी से पुराने नियूस्पेपर में मिल जाएगी ओलिम्पिक में शामेल इस तरह के जो खिलाडी है उनके फोटो उनके नाम और उन्होंने कौन से खेल में बाजी मारी इसके बारे में आप जरूर लिखना रेखो ये अलग-अलग खेल में अपना कार्य लिखाये हुए ये जो खिलाडी है इनके बारे में ज़रूर जानकरे लिखना प्यारे बच्चो आज हमने स्वयम अध्ययन एक और पुनरावरतन एक में दिये हुए स्वाध्ययों को पूरा किया है आगे आपको दिवाली की चुटिया होगी तो इन चुटियों में ये जो स्वाध्यय दिये हुए है इनको अपने काप्य में उतारो और जो कृती उपकरम आपको दिये हुए है उनको जरूर पूरा करना दिवाली के चुट्टी के बाद हम सब फिर मिलेंगे तो आपके जो उपक्रम है आपके जो स्वाध्या है वो आप अपनी क्लास टीचर को ज़रूर दिखाना आज आपने यहाँ वीडियो, कुम्पुटर, लैप्टॉप या मोबैल पर दिखा होगा वीडियो के अंत में इस तरह का एरो दिखाई देगा इस एरो को आपको क्लिक करना है एरो को क्लिक करते ही आपके सामने डिस्क्रिप्शन बॉप्स खुल जाएगा इसमें आपकी कक्षा विशय, घटब तथा टीचर का नाम दिया हुआ है और उसके नीचे जो विडियो आपने देखा है, उस पर आधारी कुछ प्रेशन दिये होगे जिसके उत्तर आपको अपने काफी में लिखना है और हाँ, यहाँ आपके लिए एक लिंक दी हुई है इस लिंक को आपको क्लिक करना है इस link को click करते ही आपके सामने google form पुल जाएगा इस तरह google form जो survey या feedback form है आपके सामने पुल जाएगा इस form को भर देना और हाँ अंट में इस form के submit का जो बटन है उसे click करना इस link को click करके google form ज़रूर भरना और हाँ अगली बार वीडियो देखने के लिए छटी कक्षा का ये thumbnail ज़रूर याद रखना मेरा ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा तो इस वीडियो को like किजिए, share किजिए, subscribe किजिए मेरा ये वीडियो जयान से देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद